दी CancerianSpirit टेन प्रशंसनीय व्यक्तियों को सम्मानित करते हुए में आपका स्वागत है। इस आदर्श सम्मान में हम दस अद्वितीय व्यक्तियों के जीवन पर प्रकाश डाल रहे हैं, जो कर्क राशि के संग साझा करते हैं। अभिनय और कलात्मकता की दुनिया से लेकर मानवीयता और नेतृत्व तक, ये अद्भुत आत्माएँ कर्कीय भावनाओं की गहराई को प्रतिष्ठित करती हैं। हमारे साथ जुड़ें जब हम उनकी प्राप्तियों, उनके अटूट सहानुभूति और उनकी अपार प्रतिभाओं के साथ में खुद को डूबने वाले हृदय को छूने की क्षमता के बारे में खोजते हैं। टॉम हैंक्स, जुलाई के नौवें दिन जन्मे, एक ऐसे कर्क व्यक्ति को दर्शाते हैं जिन्हें उनकी वास्तविक गर्मजोशी और संवेदनशीलता के लिए जाना जाता है। एक मान्यता प्राप्त अमेरिकी अभिनेता के रूप में उनकी फॉरेस्ट गंप और कास्ट अवे जैसी फ़िल्मों में उनकी प्रस्तुतियाँ वैश्विक रूप से दर्शकों के दिलों को छू गई हैं। हैंक्स उनकी सहानुभूति और भावनात्मक गहराई की बात करें, जो उन्हें अभिनय करने में आसानी से सफलता प्राप्त करते हैं और हमारी आत्मा पर अटूट प्रभाव छोड़ते हैं। टॉम हैंक्स अपनी राशि की पोषण करने और सहानुभूतिपूर्ण स्वभाव को प्रतिष्ठित करते हैं। उनकी क्षमता दर्शकों के साथ गहरी भावनात्मक स्तर पर जुड़ने को उनकी कर्कीय संवेदनशीलता का प्रतिबिंबित करती है। हैंक्स की प्रस्तुतियाँ अक्सर कर्कीय दया और समझ के गुणों का प्रदर्शन करती हैं, जो दर्शकों को एक भावनात्मक भ्रमण का अनुभव कराती हैं। प्रिंसेस डायना जुलाई के पहले दिन जन्मी कर्कीय संवेदनशीलता और पोषण के गुणों को प्रतिष्ठित करती थीं। पूर्व वेल्स की प्रिंसेस के रूप में उनके दानशील कार्य और वैश्विक प्रभाव ने उन्हें विशाल सम्मान प्राप्त कराया। प्रिंसेस डायना की निस्वार्थ नेतृत्व के कारण, खासकर उनकी सैनिकी को अपेक्षाकृत मिट्टी माइन के खिलाफ लड़ाई और एचआईवी एड्स के बारे में जागरूकता उठाने के प्रयास इस कैंसेरियन भाव की मूलता का उदाहरण है। प्रिंसेस डायना एक सच्चे कैंसेरियन अपनी राशि से जुड़े पोषण के और देखभाल के स्वभाव का प्रदर्शन करती थीं। उनकी सच्ची दया और मानवीयता प्राप्ति के लिए हैं। डायना की यथार्थता और अन्यों के प्रयासों में उबरने की क्षमता, कैंसेरियन की कठिनाइयों को समझने और सहानुभूति करने की क्षमता का प्रतिबिंबित करती है। फ्रिडा काहलो जुलाई के छठे दिन जन्मी आत्मव्यक्ति और भावनात्मक सहनशीलता की कर्कीय आत्मा का जश्न मनाती है। इस मैक्सिकन कलाकार की पहचानी गई आत्मचित्रण और व्यक्तित्व, जाति, लिंग और पोस्ट कॉलोनियलिज्म की खोज में उनकी कर्कीय संवेदनशीलता और गहराई को प्रतिबिंबित करती है। काहलो की भावनाओं की गहराई में खो जाने और उनके दर्द को मार्मिक कला के साधनों में रूपांतरित करने की क्षमता आज भी दर्शकों को मोहित करती है।
फ्रिडा काहलो ने अपनी कला के माध्यम से अपनी भावनाएँ और आंतरिक भावनाएँ व्यक्त कीं, जो कांतिपूर्ण रूप से कर्क राशि से जुड़े आंतरिक गहराई और संवेदनशीलता का प्रदर्शन करती हैं। मेरिल स्ट्रीप 22 जून के दिन जन्मी, परिवर्तनशीलता और भावनात्मक बुद्धिमत्ता के कर्कीय गुणों को प्रतिष्ठित करती है। समय के सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्रियों में से एक के रूप में जानी जाने वाली स्ट्रीप की फ़िल्मों में द डेविल वियर्स प्राडा और सोफीज चॉइस की भूमिकाओं ने उनकी सामरिकता की क्षमता को प्रदर्शित किया है। उनकी कर्कीय संवेदनाशीलता और सहानुभूति उनकी प्रदर्शन को वास्तविक रूप से अद्यतित करती है। मेरिल स्ट्रीप को एक अद्यतितता और भावनात्मक गहराई के रूप में उपस्थित होने की वजह से मशहूरी हासिल हुई है। उनकी कर्कीय गहराई और संवेदनशीलता की क्षमता का प्रतिबिंबित होने से संघर्ष और समझ के बीच तालमेल बनाने की कर्क राशि की इच्छा को प्रकट किया जाता है। नेल्सन मंडेला 18 जुलाई के दिन जन्मे सहनशीलता और नेतृत्व के कर्कीय गुणों का प्रतीक हैं। एक दक्षिण अफ्रीकी विरोध, ई अपराध और राजनीतिक नेता के रूप में मंडेला की अटूट संकल्पना और न्याय के प्रति समर्पण ने एक राष्ट्र को परिवर्तित कर दिया। 1994 से 1999 तक दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में उनकी कर्कीय सहानुभूति और कूटनीति की आत्मा ने देश के लोकतंत्र में संक्रमण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। नेल्सन मंडेला ने अपने राशि के संवेदनशीलता और समझदारी के साथ जुड़े अधिकांश विचार के प्रमाण का प्रदर्शन किया। उनकी ताकत के साथ और एखण करने और विपर्यास के बीच में संघर्ष करने की कर्कीय प्रतिबद्धता ने सुख, शांति और समझ की स्थापना करने में कर्कीय इच्छा को प्रदर्शित किया। मंडेला के नेतृत्व शैली में दया भाव और क्षमा की जड़ है, जो सहनशीलता और करुणा के कर्कीय गुणों को प्रतिष्ठित करती है। इलॉन मस्क 28 जून के दिन जन्मे, आविष्कार और महत्वाकांक्षा के कर्कीय आत्मा का प्रतिष्ठित प्रतिष्ठान है। एक उद्यमी और व्यापार महान, उनके इलेक्ट्रिक वाहन, टेस्ला, अंतरिक्ष अन्वेषण, स्पेसएक्स और नवीनीकरणीय ऊर्जा, सोलर सिटी में पर्याप्त उदाहरण दिए गए हैं, जो उनके कर्कीय दृढ़ता और दर्शनीय सोच की गुणवत्ता को प्रतिष्ठित करते हैं। मस्क की क्षमता एक बेहतर भविष्य की कल्पना करने और उसे निरंतरता से कार्यरत करने में प्रकट होती है, जो कर्कीय संकल्प की मूल है। एलॉन मस्क अपने उद्यमी सोच को एक पालन के साथ मेल करते हैं। उनके इलेक्ट्रिक वाहन, अंतरिक्ष अन्वेषण और नवीनीकरणीय ऊर्जा में प्रयास दिखाते हैं कि कर्कीय इच्छा मानवता के लिए एक बेहतर भविष्य बनाने की इच्छा को प्रतिष्ठित करती है। मस्क की समाज की भावनाओं में और उनके नवाचारी समाधानों में आकर्षित होने की क्षमता कर्कीय प्रवृत्ति की प्रतिष्ठा को प्रकट करती है। सेलेना गोमेज 22 जुलाई के दिन जन्मी संवेदनशीलता और कला प्रकट करने के कर्कीय गुणों की प्रतिमूर्ति ई हैं।
इस अमेरिकी गायिका, अभिनेत्री और निर्माता ने अपने संगीतीय करियर में और फ़िल्मों में स्प्रिंग ब्रेकर्स और the fundamentals on of caring जैसी भूमिकाओं में उल्लेखनीय सफलता प्राप्त की है। गोमेज की क्षमता अपने दर्शकों के साथ गहराई से जुड़ने में, जो उनकी कर्कीय सहानुभूति के साथ संबंधित है, उन्हें मनोहारी आदर्श में बनाती है। सेलेना गोमेज अपने संगीत और अभिनय करियर में भावनात्मक गहराई और संवेदनशीलता को दर्शाती हैं। उनकी भावनात्मक स्तर पर दर्शकों के साथ जुड़ने की क्षमता कर्कीय प्रवृत्ति को प्रतिष्ठित करती है। गोमेज की सत्यता और उनकी व्यक्तिगत संघर्षों के बारे में खुलापन उनके प्रशंसकों को उनकी खुद की संवेदनशीलता को ग्रहण करने के लिए प्रेरित करती है। रॉबिन विलियम्स 21 जुलाई के दिन जन्मे मजाकिया और सहानुभूति के कर्कीय भाव की प्रतिष्ठा करते हैं। इस प्रसिद्ध अमेरिकी अभिनेता और हास्य कलाकार ने अपनी ऊर्जामयी प्रस्तुतियों के माध्यम से डेड पोएट्स सोसाइटी और गुड will hunting जैसी फ़िल्मों में लाखों दिलों को छुआ। विलियम्स की कर्कीय हास्य को आधार बनाकर मनोरंजन की दुनिया में लाखों लोगों के दिलों को प्रभावित किया गया है। उनकी मजाकिया कला अक्सर गहरी भावनाओं के साथ जुड़ी होती है, जो राशि की क्षमता को प्रदर्शित करती है कि वे हँसी मज़ाक करते हुए गहरी अंतर्निहितता के बीच संचालन कर सकते हैं। विलियम्स की बदलती और भावनात्मक पेशकश मनोरंजन की इच्छा को प्रकट करती है, जो कर्कीय प्रवृत्ति में विभिन्न भावों की एक व्यापक विभाजन को प्रकट करती है। टॉम क्रूज थ्री जुलाई के दिन जन्मे दृढ़ता और बहुमुखीपन क एक कर्कीय गुणों को प्रतिष्ठित करते हैं। अमेरिकी अभिनेता और निर्माता के रूप में उनकी फ़िल्मों में टॉप गन और मिशन इम्पॉसिबल श्रृंखला जैसी फ़िल्मों में उनकी भूमिकाओं ने विश्व भर के दर्शकों को मोहित किया है। क्रूज की कर्कीय अनुभूति और भावनात्मक गहराई उनकी प्रस्तुतियों में वास्तविकता लाती है, जो दर्शकों के मन में गहरी प्रभाव छोड़ती है। टॉम क्रूज अपनी भावनात्मक संवेदनशीलता को एक दृढ़ उत्साह के साथ मिलाकर अपनी भूमिकाओं को समायोजित करते हैं। जीवन की जटिलताओं को निर्धारित करने और सहनशीलता के साथ रहने की कर्कीय इच्छा को प्रतिष्ठित करने के बावजूद वे विभिन्न भूमिकाओं के लिए अपनी भावनात्मक मूलभूतता को बनाए रखने की क्षमता को प्रकट करते हैं। क्रूज की परिचायक भावनाओं को प्रकट करने की क्षमता कर्कीय प्रिंसेस एन 15 अगस्त के दिन जन्मे निष्ठा और समर्पण की कर्कीय गुणों की प्रतिष्ठा करती है। ब्रिटिश राजकुमारी और क्वीन एलिजाबेथ टाइवू की बेटी के रूप में उनके धर्मार्थिक काम और विभिन्न संगठनों में भागीदारी उनकी सकारात्मक प्रभाव बनाने में निहित है। प्रिंसेस एन की कर्कीय सहानुभूति और पालन करने की प्रकृति उनके दानशील प्रयासों में चमकती है, जिससे वह दयालुता के आदर्श की मिसाल बनती है।
प्रिंसेस एन अपनी कर्कीय स्वाभाविकता और देखभाल की प्रवृत्ति को अपने धार्मिक काम और संगठनों में भागीदारी के माध्यम से ग्रहण करती हैं। उनकी समाज पर सकारात्मक प्रभाव बनाने की प्रिंसेस एन की प्रतिबद्धता और समर्पण कर्कीय चिंतन की प्रकृति को प्रतिष्ठित करती है। कर्कीय आत्मा की प्रशंसा करते हुए हमने दस अद्वितीय व्यक्तियों की अद्भुत गुणों की गवाही दी है। उनकी सहानुभूति और दयालुता से लेकर उनकी संयम और रचनात्मकता तक वे दुनिया पर अमिट प्रभाव छोड़ गए हैं। उनकी प्रतिभा, उपलब्धियों और अदृश्य आत्माओं के माध्यम से ये अद्वितीय कर्कीय व्यक्तियाँ लाखों दिलों को छूने की क्षमता रखते हैं। हमें याद दिला रहे हैं कि कर्कीय स्वभाव की गहराई की गहराई की महत्वपूर्णता को। धन्यवाद देखने के लिए। हम जल्द ही आपके सामर्थ्य और प्रेरक व्यक्तियों के साथ और भी रोचक कहानियों के साथ वापस आएँगे। तब तक अपनी आंतरिक कर्क गुणों को गले लगाएँ और दुनिया पर अपना असर जारी रखें। याद रखें, महानता कोई सीमा नहीं जानती है। सबसे प्रमुख कर्क गुण पर टिप्पणी छोड़ें। लाइक, शेयर और सदस्यता ज़रूर करें और अधिक ज्योतिषीय सामग्री के लिए। अगली बार तक तारों की ओर अग्रसर रहें।